अब दोस्तों स्वागत आमारी योटूब चैनल ऐसे राट में दोस्तों आज वीडियो में सिखेंगे कि घाज पटी वो कैसे बनाते हैं तो यह मैंने सवा इंच की पटी लिए तो जो मार्केट में आपको तूरा रोल तैयर मिलता है यह सभी साइच के मिलते हैं कूं पर इंच के मांते हैं तो आप देख रहे हैं दो इंच मार्क लगाया था अब यह कितना नाप लेना पटी का तो आप यह बटन पटी को आप रहकर कर सकते हैं दोस्तों आप देख रहे हैं जो हमने बटन पट्री मार्क लगाए जए दो इंच, तो आभी हम 1.5 पे पर मार्क लगाते हैं, यादा आधा इच बार की साइड में नाप लगाते हैं पहले उसका मार्क करेंगे, जो मार्क की आधा इंच बटन पट्टी से बार की साइद में उसके उपर ये आपको पट्टी लगाने है तो दोस्तो वीडियो को अंतक देखे हम पट्टी पूरी सिलाई करके भी बताएंगे तो अभी पहले इस से इस्तरी लगा के उसके उपर चिपका देंगे दोस्तो हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताके आगे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन पहले आपको मिले अभी ये आमने पटि लगाय है के नवास की उतना इँसके उपर कपड़ा रहना मैं चाहिए अगर आँज। कुछ ज्यादा है तो आमको कपड़ा रहना है तो आप देख रहे हैं तो हमारी जितनी पट्टी है उतना है उसके उपर कपड़ा रहना चाहिए अगर ज्याद आए तो उसको आपको कटिंग कर लेना है तो आप देख रहे हैं यह मैंने कटिंग कर दिया है उसके उपर जो कपड़ा था और ये बटन पति हैं और ये गाड़ पति है अभी हम मसंडे जाकर बनाते हैं कैसे बनाते करी आपकर पहले تो नाक कर लेना चेहरे मैं अभी करीब जो हमारे फूट जिक रही है मसंडारिम की उसके इसाब से इतनी ही हमको खाना है बार की साइट है तो दोस्तों इसी तरह आप जो लगाते है सर्ट में तो जो सर्ट का उल्टा कपड़ा रहता वो बार नहीं देखता तो जो सिधा कपड़ा है वही आता है इसके बार देखने में ऐसे पटी बनाते है तो आप और आप ही आप देखे पहले तो कप्रा सिधा होना जाए अब जो आमने पहले इसले लगाए उतनी इसले आमको लगाने है तो दस्तों आप देख रहे हैं यह तो यह पट्टी बनाने का बहुत आसान तरीका है अभी चाहिए इसके उपर आप प्रेस भी कर सकते हैं तो प्रेस करके देखें तो बहुत अच्छा वो देखने में लगता है इसमें बहुत एक इच की देख इच की और सवाई सभी नाप के आते हैं पट्टी तो आप जितना भी नाप का लगाना वचा लगा सकते हैं तो दोस्तों बहुत बढ़िया सुन्दर यह पट्टी बनी है तो दोस्तों अमारा वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करे शेर करे और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले तो दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में